ओम श्रिगने शायन नमद स्वागते मित्रों आप सभी का अपके अपने यूटूब चैनल धनू की दुनिया में बात करेंगे जिनका नाम अंगरे जी के के अक्छर से सुरू होता है उनका आने वाला वर्स 2022 कैसा रहेगा 2022 के वर्स शिकरासिफल के बारे में इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं चलिए दोस्तों वीडियो की सुरूआत करते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आप सभी मित्रों से भाई बंदों से दोस्तों से विनमरनी वेदन है कि इस वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल पे हमारे पहली बार आए हैं तो मित्रिश चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा चलिए शुरुआद करते हैं जानते हैं आने वाला वर्स यानि कि तो हजर बाइस के नाम वाले जातकों के लिए कैसा रहेगा चैनल मुकुंडली हास तरिका से सम्मंद्ट चानकारी के लिए नीचे जो नमबर देख रहा है उस पे आप हमसे शंपरक कर सकते हैं चलिए शुरुआद करते हैं दोस्तो के नाम वाले जातकों के लिए या बहुत ही अच्छा मौका रहेगा करियर के लिहास से बात कर रहे हैं हम लोग दोस्तो इस वर्स महनत और प्रतिबंदता पूरी आपको रखनी चाहिए महनत करना चाहिए वर्स के मद्ध में यानि के बीच में आपको अपने करियर के छेत्र में समस्याओं का सामना करना पड़ेगा तो तो आपके आठवे घर में इस्तित सनी आपको कारी छेत्र में कड़ी परिश्रम करवाएंगे वर्स के दूसरे तिमाही में आप आधिकारियों और साथियों के सद भावना अर्जित करने में आप उनसे सफल होंगे वेतन व्रिद्धी और पद्धुनत्ती भी आपकी हो सकती है विसे इस रूप से जो सिक्छन के छेत्र में जो लोग हैं इस समय उनके लिए अच्छी खासी रहने वाली अच्छा इमेज हासिल करेंगे उनका भी ट्रांसपर या फिर पद्धुनत्ती हो सकता है थो खुद का व्यवशाई करने वालों को जोजा तक के नाम के जचल तक खुद का अपना व्यवशाई करते हैं इस साल बेहतर शंभावना रहते हैं कॉसल में सुधार आएंगा बहुत सारे विकल्ब हैं आपके लिए बहुत अच्छे नौकरी लेकर आईगी उसको अगर आप वेपार करते हैं तो यह वर्स कुछ परिशानियां जरूर जहलनी पड़ेगी लेकिन उसके बारे में ज़्यादा चिंता ना करें क्योंकि खर्च की अपेक्छाक्रित बहुत कम होगा कुल मिल अगर आप लाव में रहेंगे और कोई बड़ी समस्या नहीं होगी वर्स केंद में कुछ बड़े समझाते होंगे जो आगे के लिए लावदाय के सिद्ध होंगे जॉब करते हैं तो इस वर्स आपका मन अपनी जॉब में कम और अन्य कामों में ज़्यादा लगेगा आप अपने रुची के अनुसार काम करेंगे और शायद जॉब से त्याग पत्र भी दे दे कोई भी बड़ा निर्ने पूरे विमर्स पूरे परिवार वालों के शहमती से ही लीजिएगा जब तक सब की शहमती ना हो कोई भी निर्ने नहीं लीजिएगा सक्षा की बात करते हैं के नाम वाले चात को का आने वाला वर्स यानि की 2022 सक्षा के लिहाज से कैसा रहेगा स्टूडेंट के लिए कैसा रहेगा यदि आप स्कूल में हैं तो यह वर्स आपको ज़्यादा मेहनत करने के अवश्यक्ता होगी अनिता परणाम आप यान कूल नहीं आएगा उच्चे सिक्षा गरान कर रहे है चात्रों के लिए वर्स 2022 जो है उत्तम रहेगा और आपको कई छेत्र में अच्छे जॉब ऑफर भी मिल सकते हैं जिससे आप उसमें रुची भी लेंगे दोस्तो कॉलेज के चात्रों को इस वर्स अपने काम के लिए शाबासी मिलेगी और अध्यापक भी आपसे काम से खुश होंगे दोस्तो सभी मित्रों से आपका परदर्शन बहतर रहेगा जिस कारण दोस्तों में भी मान सम्मान आपका बढ़ेगा जो जातक सरकारी नौकरी की तयारी कर रहे हैं जो के नाम वाले स्टूडेंट सरकारी नौकरी की तलास में थे बड़े समय से लंबे समय से अगर परिश्रम कर रहे थे तो इस वर्स शुब संकेत मिल रहा है यानि कि सरकारी नौकरी आपके लगने के योग भी दिख रहे है बात प्रेम शम्मंद की करते हैं प्रेम जीवन कैसा रहेगा के नाम वाले जातकों के जीवन में लव लाइफ कैसी रहेगी तो हचरबाइस में दोस्तो वर्स की सुरुआत जोगी अच्छी नहीं रहेगी और अपने साती के साथ कुछ बातों को लेकर मतभेद सामने आएगा रिस्तों में दूरिया बढ़ जाएंगी तो वही किसी और पर भी आकर शुना सकता है दोस्तों वेवाही के जीवन भी डमडोल रहेगा और कुछ बातों को लेकर असमन जस्स की स्थिती जीवन में बनी रहेगी दोस्तों वेवाह के प्रतिक्षा में हैं तो इस वर्स आपके लिए कुछ अच्छे प्रस ताओ तो आएंगे लेकिन किसी ना किसी कारण उसमें अडचन आसके जाएगी इसलिए पहले से ही शावधान रहे और घर की बातों को बाहर कहने से बचे अन्य था आपका ही नुकसान होगा बात हेल्थ की करते हैं स्वास्त की करते हैं स्वास्त के नाम वाले जाथ को काने वला वर्स 1222 में स्वास्त कैसा रहेगा तो सारी रिक रूप से कोई बड़ी समस्या नहीं आएगी लेकिन मानसी जो है स्वास्त ठीक नहीं रहेगा इस वर्स आपको कोई नाम कोई ना कोई तनाव घहरे रह सकता है चाहे वो करियर को लेकर हो परिवार को लेकर हो या किसी अन्य कारण से ऐसे में चिंता करने के बजाए उसका हाल नकालने का प्रयास करें तो परिणाम बहतर होंगे और इस्तियास समाल जाएंगी तिक बिस्टिकोंट से देखा जाए तो के नाम वाले जातको के लिए वर्स 2022 अच्छे परिणाम देगा साथ ही आपके ट्रेडिंग हाउस के मालिक जो है विरस पती देव यानि कि आपके जो धन के मालिक हैं विरस पती देव आपके करियर में जो है अच्छा चमकाव लाएंगे यानि कि आर्थे किस्तिती आपके सुधा देगे नतीजन आप अच्छा पैसा कमा पाएंगे इस वर्स आपको पद्दनती भी मिल सकती है सुरू में ही बताया गया था इस दोरण आपके जीवन में कई शकरात्मक बदलावाएंगे आपको आए के कई स्टोथ मिलेंगे इसके लावाँ आप एक घर या एक नया वाहन भी इस वर्स खरीद सकते है यदि आप कलावर मन और अरंजन में सामिल है इसलिए आपको उमीद है कि अधिक लाव मिलेगा दोस्तो साथ ही अप्रेल से जुलाई और अक्टूबर नौमबर में ग्रहों के स्टिती जो है निश्चित रूप से आपको शकरात्मक परणाम देगी आप इस समय में निश्चित रूप से अच्छा पैसा कमाएंगे और इस वर्स आपको धन की कोई कमी नहीं होगी दोस्तो अच्छे वेतन और पद्धनत्ती की पूरी शंभावनाएं भी इस वर्स बन रही है साथ ही आपके काम को कारे अस्तल पत सराहा वी चाएगा दोस्तो ग्राहों की दसा कह रही है कि केनाम वाले जात्कों का जो दोहजार बाईस होगा आर्थिक मामलों के लिहाज से आपके लिए शानदार रहने वाला है आप इस वर्स जीवन का सही रूप से आनंद लेंगे जून, अगस्त और दिसंबर के महीने में आपके खर्चे थोड़े बढ़ सकते हैं आप अपना पैसा लगजरी चीजों और वेविने सौक की चीजों पर खर्च करेंगे वही जून के महीने में आपके खर्चे बहुत तेजी से बढ़ेंगे आपके लिए बहतर हैगा कि आप पैसे का निवेश किसी नए काम में न करें या अगस्त तक किसी को धार ना दें दोस्तों जबके दिसंबर के महीने में आपका पैसा लंबी तूरी की यात्राओं पर खर्च किया जाएगा और आप किसी विदेश यात्रा पर भी जा सकते हैं जदि आपका बेवशाय साजदारी में खराब है तो इसके पीछे आपको लोगों पर आँख बंद करके भरोसा करना बंद करना होगा अगर आप नौकरी पेसा हैं तो इस साल आपको नौकरी में लापरवाही करने से बचना चाहिए दोस्तो केना मौलेजात जो हैं 2022 में अपनी च्छमता और युग्यता को सही तरीके से दिखा पाने में काम्याब होंगे आफिस में बहस करने से बचें और लोगों के साथ अच्छे संबंद बनाने का प्रयास आपको करना चाहिए इस साल आपको कोई नया प्रोजेक्ट भी मिल सकता है जो आपके करियर को नई उच्छाई पर ले जा सकता है काम के सिलसिले से यात्राएं सफल होंगी आपको सटे और लोटरी से भी दूर रहना चाहिए जो कुछ चातर है के नाम के उनके लिए ये समय अच्छा रहेगा ये वर्स उन चातरों के लिए अच्छा है जो मेहनत करने से पीछे नहीं हटते और समय का उच्छे लाब उठाना जानते हैं दोस्तो आपके लिए उचित रहेगा कि आप मेहनत करने से पीछे मत हटिए और समय का लाब उठाई आप कला के छेतर में भी अपनी खिसमत आजमा सकते हैं इसके लिए सला है कि आप नकरात्मक सोच और नकरात्मक लोगों से दूर रहें या समय आउधी में आप अपने द्रिड कल्पना के कारण बहतर परणाम प्राप्त करने में सफल होंगे दोस्तो इस समय के दौरान आप एक नया कौसल या तकनीक भी सीख सकते हैं दोस्तो दूसरी और पाठे क्रम से दूर रहने वाले छात्रों को भी अपनी प्रतेबा दिखाने का आउसन मिलेगा प्रध होगी के छेतर में अपना परदर्शन योग होगा बस आप अपनी पढ़ाई का विशेश से ध्यान दे क्योंकि जो नियमित अभ्यास से सफलता मिलेगी इसलिए अगर कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो उसे बार बार समझने का प्रयास करें एंबी और मेडिकल की पढ़ाई करने वाले चातरे सफलता की उम्मीद कर सकते हैं हाईटी के चातरों के लिए जो समय है नुकसान दे बरा रहेगा लेकिन आपको ये बता दे कि सदेव याद रखना होगा कि सफलता का कोई शॉर्ट कर्ट नहीं होता इसलिए अपने अस्तर पर कड़ी मेहनत करते रहिए और पढ़ाई को गंभीरता से लीजिए इस तरह आना आप कई नए कौसल सीखेंगे और आप में आत्म विश्वास पैदा होगा आप अपने द्रड संकल्प के कारण बहतर प्रणाम प्राप्त करपाने में सक्छम होंगे दोस्तो के नामोले जातको को भविशिफल 2022 के अनुसार ये जो खास रहेगा इस वर्स आप अपना समय अपने परिवार वाले को शमर्पित करेंगे जिससे परिवार में खुसी का महौल बना रहेगा साथ ही ये वर्स आपको घर की आवे शक्ता है के अनुसार नई चीजों के खरदारी भी शुब दिखाई दे रही है आपके परिवार में किसी भी सुब काम का आयोजन होगा जो कि संभव है और इस सभी कामों में परिवार में शकरात्मक उर्चा आईगी हलाकि इस वर्स के मद्ध में परिवार से सम्मंदित किसी घटना के कारण आप पर नकरात्मक परभाव भी पड़ सकता है इसके लिए आपको शायम और समझदारी दिखाने के आवे शक्ता होगी क्योंकि ऐस सम्मावना है कि इस दोरान आपके जीवन साथी का आपसी आपसे जो सास या किसी को लेकर विवाद हो सकता है ऐसे में अगर आप कोसिस करें तो असानी से हल कर सकते हैं या नियता उसमें फंस कर विवाद लंबा हो सकता है दोस्तों जून का महीना आपके परिवार में खुसियों की एक नई किरन लेकर आएगा और इस दोरान आपके परिवार में शुबकामों के संपन होने के भी शंकित दिखाई दे रहें दरान घर में महमानों के आने से परिवार में उत्सा का महौल और बियस पस्ट देखा जाएगा तो दोस्तों मंगल देओ इस साल सितंबर से अक्टूबर तक आपकी कुंडली के चौते घर में रहेंगे जिसके कारण परिवार में अशांती का महौल रहेगा तो थोड़ा समल कर रहें अपनी तरफ से शांती बनाये रखें आपको ध्यान रखना है कि आप अनावशक चीज़ों को बढ़ने ना दे साथ के साथ हर मुस्किल निकालने का भी प्रयास करते रहना चाहिए आपको इस वर्स आपको अपनी मा के साथ कुछ समस्याए होने की भी शंभावना इंद दिखाई दे रही है तो दोस्तो ये था कि नाम वाले चात्कों का आने वाला वर्स 2022 कैसा रहेगा इस वीडियो में हम लोगों ने यही चना उम्मीद करता हूँ दोस्तो ये वीडियो आप सभी को अच्छी लगी होगी अच्छी लगी तो लाइक करें चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा चलिए मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रहें मुस्कुराते रहें आसपास सफाई रखें घरवालों का ख्याल लखें साथी साथ अपना भी ख्याल लखें यवार्स आपके लिए मंगल में बीते शुब बीते अच्छा बीते यही कामना करते हैं जैश्रादे जैबूरे नाथ हर हर मात